हेलो friends, मैं हूँ भोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। तो आज हम बनाने वाले हैं aalu dam की सब्ज़ी। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी हमारी बनी है, ये देखिए। तो आप सब भी इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप सभी को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने दो प्याज लिए हैं, इन्हें रफली काट लिया है और 10-15 यहाँ पर लहसुन की कलियाँ हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एक बारीक सा पेस्ट बना करके हमें तैयार करना है। थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे और ये देखिए पेस्ट रेडी है हमारी। और यहाँ पर मैंने आलू को एक सीटी आने तक उबाल करके रख लिया है। बस एक सीटी ही लगाना है हमें, इससे ज़्यादा ओवर cook नहीं करना है बिल्कुल भी। तो अब एक कांटा चम्मच लेंगे और उसे इस तरह से हम इसमें छेद कर देंगे। तो जितना भी आलू है सारे में हम इसी तरह से छेद कर लेंगे ताकि जो भी मसाले हैं वो आलू के अंदर अच्छे से समा जाए। यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है। सबसे पहले इसमें हम कुछ मसाले भूनेंगे। तो एक चम्मच साबुत धनिया है यहाँ पर, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच यहाँ पर जीरा है। अब ये कुछ खड़े मसाले हैं तो एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, एक स्टार फूल, थोड़ी सी जावित्री है और तीन चार लौंग है और थोड़ी सी काली मिर्च है। तो सारे मसालों को डाल करके हम एक से दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर खड़े मसाले स्किप भी कर सकते हैं, इन्हें आप तेल में फ्राई कर सकते हैं। अब सारे मसालों को मैंने एक साथ पीस लिया है यहाँ पर, तो एकदम फाइन पाउडर बनाना है इसका हमें। अब यहाँ पर एक कटोरी मैंने दही रखी है, ये दही बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है। अभी जो masala हमने पीस करके रखा है उसे इसी में मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे और ढक करके इसे छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है वापस से। अब इसमें हमें आलू को फ्राई करना है। तो ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर आप तेल डाल लीजिए। उसके बाद सारे आलू हमें अच्छे से फ्राई करके निकालना है इसमें। तो जैसे ये नीचे से सिक जाते हैं हम इन्हें पलट लेंगे और अच्छा गोल्डन सा कलर आने तक इसे हमें फ्राई करना है। तो पलट पलट कर मैंने इसे अच्छे से सेक लिया है और ये देखिए इसका बहुत ही प्यारा कलर आ गया है इसमें, एकदम गोल्डन सा कलर आ गया है। इसका जो ऊपर वाला लेयर है वो अच्छे से सिक चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से मैंने यहाँ पर तेल बचा लिया है, बाकी तेल हटा दिया है यहाँ से। अब इसी तेल में हम एक चम्मच जीरा डालेंगे, दो तेज़पत्ती है। अब ये जो अदरक लहसुन और प्याज का पेस्ट था उसे भी हम इसी में डाल लेंगे और तेल छोड़ने तक इसे हमें भून लेना है। तो ये देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं, इसने तेल छोड़ दिया है साइड से। अब इसी में हम दो चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, और एक चम्मच धनिया का पाउडर है, एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब सारे मसालों को मिक्स करके हम एक मिनट के लिए इसे भून लेंगे और जैसे ही ये हमारे मसाले भून जाए, इसमें हम दही वाला पेस्ट डाल देंगे। और इसे भी डालने के बाद हमें कंटिन्यू चम्मच चलाना है इसमें, नहीं तो नहीं तो जो दही है वो फटने लगती है। तो कंटिन्यू आप इसे चलाते रहिए। अभी जो बर्तन था दही का, उसी में मैंने आधा कप पानी डाल दिया है और उसे भी डाल देंगे ताकि हमारा जो masala है वो वेस्ट ना जाए। इसी में हम एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और अब इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें भून लेना है। तो फ्लेम को आप थोड़ा सा लो या मीडियम कर लीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छींटे मारती है। और थोड़ा सावधानी पूर्वक आप इसे चलाते रहिए कंटिन्यू। और हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसके ऊपर तेल अलग ना दिखने लग जाए। तो ये देखिए लगातार मैंने इसे तीन से चार मिनट के लिए भून लिया है इस तरह से। और अब देखिए थोड़ा थोड़ा सा इसने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। और ये देखिए मसाले बहुत ही अच्छे से भून चुके हैं हमारे। अब यहीं पर जो हमने आलू तल करके रखा है उसे भी डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। और ग्रेवी देखकर ही आपको समझ में आ रहा होगा कि बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी हमारी। तो यहाँ पर लगभग मैंने एक गिलास पानी डाला है इसमें। तो ग्रेवी आपको जितना भी गाढ़ा या पतला रखना है उसके हिसाब से आप यहाँ पर पानी डाल लीजिए। और एक उबाल ले लिया है मैंने। और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी आलू दम की सब्ज़ी बन करके तैयार है। तो देखने से ये कितनी टेस्टी लग रही है ना, और खाने में भी ये उतनी ही टेस्टी है। अब इसमें हम ऊपर से हरी धनिया की पत्ती डालेंगे, वापस से इसे मिक्स कर लेंगे। और ये लीजिए हमारी आलू दम की सब्ज़ी बन करके तैयार है। तो आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।